हेलो सब्सक्राइबर कैसे हैं आप लोग आप लोग ठीव होंगे तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना चैप्टर नमबर थर्ड का पार्ट टू पार्ट वान हम पढ़ चुके यान लेक्षर वान हम पढ़ चुके अगर आपने नहीं देखा तो इसी वीडियो की लिंक करें अपको लेक्षर वन मिल आएगा दसमें लोग ने हम जाना था कि फ्प्रट क्या होता है और नीट zeker फास्ट लॉफ्स्स लाफ मॉशें क्या है उतनाए और सटेशनरी बाडिग्स क्या लिप या होती है और हमने कॉंट legitim और ओं definitive के बारे में जाना था झ Wiz bao ची आपको मैं रहा धना बिला यह करको को आपको एक दूसरी के आपस रिखरों लरू करता I और इससे हमें मालू पड़ेगा कि बिना contact में आए भी magnetic force काम करता है तो यह हमारा एक non contact force का example हो गया जो हमनों experiment के तुरू देखा है तो यह हो गया अब हम पढ़ने वाले balance and unbalance force तो उसने क्या बोला कि experiment करने बोला कि cardboard लेना है आपको उसके ओपर table पे रख देना है और उसके दोनों side आपको जिसे तराजू देखा हो आपने उस तराजू को लगाना है और force को balance करना है force को balance करना मतलब क्या होता है non unbalance force क्या होता है और balance force क्या होता है suppose आपने एक box लिया है और इधर से भी मतलब दो लोग ने ठका दिया सपोज और इधर से भी दो लोग ने रखा दिया वो भी सेम वेट का तो वो बॉक्स आगे नहीं बढ़ेगा एक ही जगह पर टिका हुआ रहेगा क्योंकि क्या हो गया फोर्स बैलेंस हो गया सपोज आप मार्केट में जब सब्जी वगर लेने जाते हो तो वो सब्जी वाले जब तक वेट बैलेंस नहीं नहीं रहते हैं जब तक वेट बैलनस नहीं होता हुआ वो नहीं रहते हैं ठीक है क्योंकि उनको उसी weight के balance करके बिचने से तो इससे balancing weight से क्या होता है कि उनको मालूम पढ़ जाता है कि हाँ ये इसके बराबर हमने सब्सक्राइब इसी तरीके से इन्होंने समझा रहा है कि जब दो force बराबर रहेगा तो वो कोई भी चीद अपनी जगाँ पर balance रहेगी the box does not इन्होंने बोला कि cardboard लगाना है और इधर पर उसको एक धागे से बांद के दया है और इधर से एक धागे से बांद कर दोनों तरफ तरफ तराजू लगा देना है और दोनों तरफ same weight रखना है ठीक है और same weight रखोगे तो वो cardboard अपनी जगाँ से हिलेगा नहीं बिलकुल एक जगहां वैसा हिटिका रहेगा बट फिर आपको क्या करना है एक तरफ से आपको weight बढ़ा देना है यानि आपको 1kg का weight उठाकर 2kg का weight रख देना है तो जिस तरफ जादा weight होगा उस तरफ cardboard पूरी तरीके से move हो जाएगा which means balance force on the box with the effect of equal to zero जब balance force है तो कोई effect उस पे नहीं पड़ेगा और वो zero move होगा कोई movement नहीं होगा हना on the contrary the mass is kept on then as other box start moving on the direction of span with the more mass और जिदर फिर आप जादा रख दोगे more mass मैंने बुला ना जिदर 2kg का weight रख दोगे उस तरफ से वो cardboard move हो जाएगा when unequal force is applied to the box on the two side an unbalanced force of the act is resultant in impaired motion और जब unbalanced force रखा तभी उसके साथ motion हुआ जब तक आपने दोनों side 1kg का वो रखा था तो कोई motion नहीं हुआ था cardboard बिलकुल टिका हुआ था बट जब अपने force unbalanced कर दिया एक तरफ 2kg और एक तरफ 1kg तो cardboard more mass यहां पर जहां पर जारा वजन है उस तरफ move हो गया फिर उसके बहुत सारे example है balance और unbalanced force के जैसे कि children playing tug of war जैसे आपने रेखा होगा अपने sports में tug of war होता है कि इदर से और उदर से बच्चे रसी बगड़ के खीच रहते हैं जब तक दोनों तरफ से force सेम लगता है ना तो कोई भी team जीती ने बट जिस जैसा ही कोई एक team जादा force लगा रेती है ना जादा वजन लगा रेती है तो उस तरफ वाली team पूरा डूसरी team को अपनी तरफ लेती है तो इससे भी एक मालूम बढ़गा कि जैसी unbalance हुआ पूरी तरीके से एक team हार जाएगी और जिसके जिसने जादा force लगाया वो जी जाएगी और पूरी अपने तरफ खीच लेगी यानि जितर माल मोर मास हुआ यानि जादा बदन जादा force जिसने act किया वो कम वाले इसा होता है यहां पर ऐसा रखा हुआ रहता है और इदर बच्चे बैठे रहते है ठीक है और यहां पर भी बच्चा बैठा रहता है जो फोर्स जब तक वो पैर अपना दमीन में रखता है और जो बच्चा हलका रहता है वो उपर की तरफ चला है जो नीचे रहता है वो न अगर आप बोलो कि अगर एक ही तरफ से दो लोग फोर्स लगाएंगे तो किसी भी चीज का मोशनी बोला है तो अपनी जगां से मुवने होगा बट दोनों लोग एक ही तरफ से आके रखका देने लगेंगे तो बॉक्स को डबल फोर्स मिलेगा और वो एक तरफ मूव हो फिर उन्हेंने बोले इस विए तरफ चार लोग थे और एक तरफ चार लोग थे ठीक है तो आपस में फोर्स लगा रहे थे और नहीं बढ़ रहा था क्यूंकि दोनों लोग से लगा रहा थे बट क्या करना एक तरफ से दो लोग को हटा के अपोजिट साइट पे भेज दो ह तो एक तरफ चे लोग जाएंगे और एक तरफ दो लोग और वो पूरी तरीके से उसको खीच लेंगे क्यूंकि और दो फोर्स एड हो गया ना इधर से यानि इनका फोर्स बढ़ गया तो उसी नहीं बोले कि जब भी कोई डारेक्शन में सेम फोर्स लगा जाएगा सपोज किसी एक बड़े से पत्थर को ढखा देना है तो दो बच्चे बोलेगे नहीं मैं उदर से ढखा दे रहा हूँ तुम इधर से दो तो पत्थर बिल्कुल भी मूव नहीं करेगा लेकिन जब चारो बच्चे बोलेगे नहीं हम लोग सब एक ही साइड से ढखा देते और उसको उदर गिरा देंगे तो वो जैसा ऐसा है हम आपको समझा दूँ एक बड़ा पत्थर है दो बच्चे इधर पे हैं और दो बच्चे इधर पे हैं यह यह दोनों लोग आपस में रखा देंगे और बीच में यह फोर्स नहीं इलेगा अपनी जगां पे रहेगा लेकिन बाद चारों बच्चे एक ही तरफ से उसको धका देने लगेंगे तो यह कैसा आगे की तरफ यह पत्थर मूब हो के इधर लुडग जाएगा तो उन्होंने यही बोला है और जब फोर्स दोनों तरफ से अव्यूब ने होगा जब तक कि force का difference create नहीं होगा जब तक एक तरफ जाधा और कम force create ना हो तो या तो दोनों तरफ unbalance force औहना दोण का झीज function करेगी जब एक तरफ फूस ज़्यादा हो गयाanie एक चीज याद रहे हैं कि force जो हो magnitude में express करते हैं ठीक है magnitude मतलब जिस चीज का direction और दोनो होता है ठीक है force is vector quantity फिर force जो है vector quantity है when force is applied on stationary object it is speed of the direction and change कि उसके अंदर ना speed और direction दोनो है आप बोलोगे कैसे मैं ज़िए नहीं समझ रहा तो suppose आप किसी गाड़ी को force लगा रहे हो और धक्का दे रहे हो तो वो road पर चल रहे है लेकिन आप किस direction में धक्का दे रहे हो किसी एक direction में धक्का दे रहा ना तो उससे मालूम पड़ रहा है ना कि आप उसको right में जिसके पास direction और speed दोनों होगा उस चीज़ को आप vector quantity बोलोगे और उसका magnitude होता है और force का जो SI unit होता है वो Newton होता है कि इसको जो है Newton ने वो किया था डिस्कवर किया था जैसे उन्हों ने बोला है फिर एक example दे लिया है कि आपके घर में जब मम्मी जो है वो आटा गुनती है तो उसका motion मतलब उसका shape चेंज हो जाता है ना जैसे मम्मी जब हाद से प्रेस करती है क्यों चेंज जाता है क्यों कि उस पर force लगा रहे है एक तरफ से और वो force पूरी तरीके से वो absorb कर रहा है तो उसका इसी तरह से आप किसी चौड़ से sheet को ले लो पत्थर मतलब उसको लोही की चीज ले लो और उसको hammer से उसके उपर पीटो अना पुटब करो तो धीरे धीरे उसका shape चेंज हो जाएगा वो पतला हो जाएगा क्यों हो जा रह यहां से तो वो stretch होके ऐसा हो जाता है क्या हुआ क्या हुआ क्योंकि अपने दोनों तरफ से यहां से भी और यहां से भी force लगाया तो यह यह वाला rubber band कैसा ऐसा हो गया तो जिस तरफ प्रस लगेगा वो चीज में चेंज आएगा उसके motion में और direction में चेंज आएगा फिर अब बात आती है inertia inertia कहता है inertia we have changed that object changed state of motion due to the force when the absence of force object exhibit the tendency to remain exit state position let us see the following example उन्हेंने क्या बोला है मैं आपको easy language में समझाता हूँ कि कोई भी चीज जब तक stationary position में है और आप उसको कोई force लगा के change नहीं कर रहे हो तब तक उसको हम बोलेंगे कि inertia है वो उसके उपर inertia काम कर रहा है inertia काई type का होता है अभी आप आके देखोगे हाना जब किसी कोई चीज रखी हुई चीज को आप force लगा के change कर देते हो तो उसको बोलेंगे कि वो inertia उसके उपर काम किया है यानि वो inertia वो चीज inertia पे आगे like we have seen that object change in the state of motion due to force जब किसी force लगने की वजए से कोई object अपना motion change कर दे हाना तो उसको बोलेंगे inertia in the absence of force object exhibit a tendency of remain its state of motion और जब तक उस पर कोई force नहीं लगा गया वह अपने इजर से stationary position पर है यानि रुके पर position पर let us see the following example अब आपको कुछ example देखने के लिए कहा गया है पहले activity है जैसे activity की तो आप करके रेख लोग जैसे half glass kg of mass stand with a string and to the mass and kept with the hanging pull the string and to आपको लेना है कि एक half kg का marks आपको extreme में बान देना है और उसको ऐसा pull करना है घुमाते रहना है तो आप जब थोड़े दिर को गुमाना छोड़ भी दोगे ना फिर भी वह घुमते लगा है फिर यहां पर दिया जैसे आपको कुछ example यहां पर यहां पर देंदेंसी of the object remain in the existing state is called inertia the tendency of object to remain in the existing state is called inertia हना this is why the object is stationary state remain in the same state and object in the motion remain in the state of motion in the absence of external force जब से भी कोई चीज रख्षी हुई है ना तो वो अपने inertia position में है जब तक कोई force नहीं लगा दे रहा कोई हना उसको रोकने के लिए या उसको रखका देने के लिए और कोई चीज चल रही है तो भी वो अपने inertia position में है क्योंकि जब तक उसको कोई बाहर से force नहीं लगा देता जब उसको कोई force लगा देगा तो वो अपने inertia position से रूप जाएगा inertia मतलब state आपको माई यह मान के चलना है कि वो अपने state position में है यानि stationary जैस position में वो फैले थी वो उसी position में है एन अब्जेक्ट रखा हुआ है तो अपने से अपने आपको तो मूड़ेगा नहीं है ना एक पत्थर है वो रखा हुआ है आपने से तो टहलने नहीं लगेगा तो जब तक उसके ओपर कोई force नहीं अपलाएगा तो जब तक वो अपनी ज of rest position में है और कोई object है वो motion कर रहा है एक ball किसी ने फेका है और वो दूर तक जा रहा है ना मतलब speed में जा रहा है किसी ने ball को फेका है तो जब तक को इसको रोकेगा नहीं तो वो inertia of motion position में है जैसे उन्होंने आके example दिया है inertia of motion the inherent property of the object which is state the motion can change it is called inertia of not change it is called inertia of motion for example revolving in electric fan continue to revolve even after it switch off ठीक है passenger sitting in the running bus get zerk in the forward direction after suddenly stop जैसे उन्होंने बोला कि पंखा चाल हुए फिर light चली गई फिर भी पंखा गोमते रहता है ना कब तक गोमेगा जब तक उसको उसके bearing का जो वो force है या जो भी जब तक उसको हवा का जो resistant है तब तक नहीं रोकएगा जब तब तक वो घूमता रहेगा जब तक उसको रोकेगा नहीं और जब उसको रोक लिया तो मतलब जब तक उसको नहीं रोका तब तक वो किसमें हो है inertial motion में है मतलब motion of inertia में है इसी तरह bus के साथ होता है कि bus में आप जाते रहते हो और अचानक से brake लग जाता है फिर भी आप आगे की तरफ बढ़ जाते हो क्योंकि bus के साथ तो आप चल रहे थे travel कर रहे थे न but motion of inertia को मालूम नहीं रहता है कि ब्रेक लग जाते है जब ब्रेक लग जाते है तब भी आप आगे की तरफ बढ़ते ही रहते हो लेकिन फिर एक सेकेंड बार मालूम पढ़ता है उसको कि हाँ आप तो ब्रेक लग जाते हो इसलिए आप थोड़ा सा of its motion is called directional inertia for example if vehicle motion along the straight line suddenly turn the passenger sitting in a stone opposite to the direction of turning जैसे आपने बुलोगा आप कार पे आप जा रहे हो माँ स्पीड में स्पीड में स्पीड में जा रहे हो और अचानक से राइट टन आ गया तो जब वो राइट टन लेगा ना तो आप लेट की तरफ होने लगोगे तो इसको बोलते हैं डिरेक्शनल इनर्शिया क्योंकि आप तो सीडे की आपकी वोडी तो सीडे की उसमें स्पीड में जा रही थी हाना वोडी को यह पताता कि मैं सीडी की तरफ ट्रेवल कर रहा हूं बट अचानक से तब लेफ्ट की तरफ होता है ना तो आपको अच्छे से समझ में आएगा और यह इसका पार्ट टू भी आपको इसी के डिस्क्रिप्शन में पार्ट ट्री भी मिल जाएगा